हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AKS EDUCATION YouTube channel पे। तो ssc यानी Staff Selection Commission की तरफ से काफ़ी बेहतरीन अपडेट जो है निकल के आ रही है, जो कि आपके एग्जाम डेट से रिलेटेड है। तो देखते हैं इस नोटिस में क्या-क्या दिया हुआ है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल की अपडेट के लिए, और लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ अपने शेयर जरूर कीजिएगा इस वीडियो को। तो चलिए देखते हैं इस नोटिस में क्या दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि 4 मई 2020 को ये नोटिस जो है ssc के Official Website पर जारी किया गया है। तो आप डाउनलोड करके देखते हैं कि इस नोटिस में आखिर दिया क्या गया है। चलिए डाउनलोड हो चुका है। Staff Selection Commission की जो नोटिस आई है उसमें देखते हैं कि Staff Selection Commission यानी ssc ने हमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया है। तो यहाँ लिखा है कि the Staff Selection Commission has reviewed the situation arising out of the Corona virus pandemic on 4/5/2020, यानी कि 4 मई 2020 को इन्होंने क्या किया है, एक नोटिस जारी किया है। ssc ने इसमें क्या-क्या दिया है कि इन्होंने कहा है कि बहुत सारे सिटीज जो हैं इंडिया के वो रेड जोन में रख दिए गए हैं। Metro city like Delhi, Mumbai, Kolkata, Chennai, Bengaluru, Hyderabad and Ahmedabad, सभी सारे सिटी जो है रेड जोन में है और मैक्सिमम लेवल ऑफ रेस्ट्रिक्शन यहाँ पे लगाया हुआ है। तो इस केस में क्या हो कि, अ, जो है जितने भी स्टूडेंट हैं उसका ट्रैवल करना जो है पॉसिबल नहीं है, एग्जाम सेंटर पे वो नहीं पहुँच सकते किसी, अ, भी माध्यम से, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए क्या किया ssc ने बोला है कि जितने भी एग्जाम है, जैसे कि schedule for conducting combined higher secondary 10+2 level के जो एग्जाम टीयर 1 के बच गए थे 2019 वाले, फॉर रिमेनिंग कैंडिडेट जो भी बच गए थे, जूनियर इंजीनियर जो सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल और क्वांटिटी एग्जामिनेशन 2019 थे, skill test for combined higher secondary 10+2 level exam 2018 वाले जो थे, उसके बाद and examination for the selection post phase 8 2020 will be announced only after complete lifting of restrictions of lockdown including restrictions on travel by road, train या फिर एयर ईटीसी। ओके, तो जब तक कि जो पूरा का पूरा सिचुएशन कंट्रोल में नहीं आ जाता है और लॉकडाउन पूरी तरह से एकदम ख़त्म नहीं हो जाता है, तब तक जो है इनके तरफ से कोई जो है एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा। यहाँ पे साफ-साफ इन्होंने बता दिया है। उसके बाद आगे इन्होंने बताया है कि dates of examination will be announced at least 1 month in advance for convenience of the student, यानी कि जब भी ये एग्जाम अगर अनाउंस होगा डेट, तो आपके जिस डेट पे एग्जाम होना उसे एक महीना पहले आपको जो है बता दिया जाएगा कि ए 1 मंथ पहले आपको बताया जाएगा। ऐसा नहीं कि, कि 10 दिन बाद एग्जाम होगा, ऐसे अचानक से नहीं बताया जाएगा, आपको कम से कम एक महीने पहले बताया जाएगा जब एग्जाम डेट अनाउंस होगा। तो अब इन्होंने कहा है कि एनुअल कैलेंडर भी जो जारी किया जाएगा वो भी जो है पूरी तरह से लॉकडाउन हटने के बाद ही जारी किया जाएगा। जो नेक्स्ट जितने भी एग्जामिनेशन होने वाले हैं आने वाले समय में, वो सारे के सारे कैलेंडर क्या होगा कि जब लॉकडाउन पूरी तरह से खत्म हो जाएगा उसके बाद जारी किया जाएगा। उसके बाद करेंगे fresh date of the pending result will be announced only after lifting of restrictions as the evaluation work has also been held up due to COVID nineteen pandemic. यानी कि जो फ्रेश डेट जो रिजल्ट का आने वाला है वो सारे के सारे जो है जितने भी रेस्ट्रिक्शंस है, यानी कि लॉकडाउन खत्म होगा उसके बाद ही अनाउंस किया जाएगा।
The commission will further review the situation on eighteen five twenty twenty. यानी इलेक्शन की तरफ से जो अब अगला रिव्यू जो किया जाएगा वो 18 मई 2020 को नया नोटिस जारी किया जाएगा कि इसके आगे क्या सिचुएशन के अनुसार देखा जाएगा कि इसके आगे जो है एग्जाम कब कंडक्ट करवाया जाए, उसके अनुसार जो है नोटिस जारी कर दिया जाएगा Official Website पे। तो बोला गया कि the candidate are advise to visit the website of the commission at regular intervals for update, यानी जितने भी अपडेट होंगे वो Official Website है SSC का, उस पर आपको क्या किया जाएगा, अपडेट कर दिया जाएगा। तो वहाँ पे आप जाके जो है आप देख सकते हैं। तो इसी तरह पल पल की अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये न्यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और वीडियो पसंद आया तो लाइक भी जरूर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताएं अगर कोई डाउट है इससे रिलेटेड। तो thanks for watching this video.